आप देखिए यह विडियो, माया ट्यूटर पर मुफ्त कूपन कोड साइट पर बैनर में दिया गया है, अभी पंजी करन करें, फ्री में ओनलाइन क्लास लें हमारे देश में कई प्रतिभाशाली शिक्षन शिक्षक हैं, प्रहिनिया और बेरोजगार बहुत कम दरों पर कक्षाएं लगाकर जीवन यापन करते हैं, लेकिन जब कॉविड आया तो वे क्लास नहीं ले सके, इतने सारे महान शिक्षन आप्पन करें, के आगमन के साथ कई ने अपने छात्रों को खोदिया है, वेब साइट को बड़ी रकम में नहीं बनाया जा सका, लेकिन इस प्रकार के होम ट्यूशन का उप्योग शिक्षक माया ट्यूटर्स डॉट कॉम पर बहुत कम मासिक दर पर कक्षाएं लेने के लिए कर सकते हैं, य साथ ही अब आप जूम एप और गूगल मीट के जरिये लाइव क्लासेज ले सकते हैं, यह सब माया वैब पोर्टल के जरिये बड़ी आसानी से किया जा सकता है, आपके छात्रों के अलावा अन्यदूर के छात्र इस पोर्टल के माध्यम से आपको धून सकते हैं, उन्हें अपना छात्र बनाएं और कक्षाई लें, एक और विशेशता यह है कि आपको बहुत सारे चूशन चात्र मिलते हैं, इस युग में जहां शिक्षा एक व्यवसाई बन गया है, यह साबित करके कि शिक्षा केवल एक व्यवसाई नहीं है, अपने कोशल को साबित करें, बहत अधिक जानने के लिए यह वीडियो दे ट्यूशन लेने के लिए इस वेब पोर्टल का उपयोग कर सकते हैं, दुनिया एक ओनलाइन क्लास की तरफ बढ़ रही है, फिर आपके छात्र एक ओनलाइन कक्षा में चले जाएंगे, ओनलाइन ट्यूशन क्लास लेने के लिए आपको एक वेब साइट बनानी होगी, यह बहुत महेंगा है, लेकिन सामान्य शिक्षक इस वेब साइट के माध्यम से बहुत ही कम लागत में ट्यूशन ले सकते हैं, प्रोबोटिक्स क्लास क्या है, प्रोबोटिक्स कक्षाएं एक वेब पोर्टल की मदद से आयोजित की जाने वाली कक्षाएं हैं, जो एक बार ली गई ट्यूशन कक्षाओं की डिजिटल फाइलों का उपयोग करती हैं वेब पोर्टल पर डैनिक कक्षाओं के विडियो और नोट्स की सूची बनाएं इनका उपयोग बाद में बिना कक्षाइं लिए छात्रों को ट्यूशन कक्षाइं देने के लिए किया जा सकता है शिक् इन विशयों की ट्यूशन ले सकता हूँ? इन विशयों में कक्षाएं ले सकते हैं। शिक्षक छात्रों से फीज कैसे लेते हैं? फीज सीधे छात्रों से ली जानी चाहिए। इसके लिए शिक्षक के प्रोफाइल पर शुल्क भुगतान करने वाला बैंक खाता और पैमेंट वॉल एट क्यू आर कोड प्रदर्शित करने के विकल्प हैं। क्या मुझे माया ट्यूटर को छात्र शुल्क में से कोई कमीशन देना होगा? नहीं, इस वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों से केवल किराया लिया जाता है। शिक्षकों से कोई अन्य शुल्क नहीं लिया जाता है। माया पोर्टल के माध्यम से ओनलाइन ट्यूशन सुविधा की दर क्या है? माया बहुत कम मास से किराया लेती है अधेक जानकारी के लिए मूल्य देखें क्या मुझे भुगतान करने से पहले डेमो मिल सकता है? जी हाँ बिल्कुल आपको साथ दिन का डेमो मिलेगा शिक्षकों के लिए डेमो प्राप्ठ करने के लिए क्या करें? यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो डेमो उपलब्ध होगा डेमो कितने दिनों में उपलब्ध होगा यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं यदि आप एक छात्र के रूप में पंजी करन करते हैं, तो आप इस पोटल पर पढ़ाने में सक्षम नहीं होंगे. शिक्षक का पंजी करन कैसे करें? डेमो कैसे प्रापत करें? अगर आप शिक्षक हैं तो यहां शिक्षक के रूप में पंजी करन करें. पहले इस form को भरेन, नियम और शर्ते स्वीकार करें, रजिस्टर पर क्लेक करें अपने mail पर जाने के बाद, माया ट्यूटर सक्रियन mail खोलें सक्रियल लिंक पर क्लेक करें, मेंबर लॉगिन का चैन करने के बाद अपना mail ID और password दर्ज करें और फिर लॉगिन करें, यह आ, Google के साथ लॉगिन चुने देमो अब तैयार है, अपनी profile संपादित करें, यह विडियो देखें, अपना पार्थ्यक्रम और मॉड्यूल बनाएं डेमो के बाद Maya Web Portal का उप्योग करने के लिए शिक्षकों के लिए क्या दर है, खृप्या यह कीमत देखें इस पोर्टल पर कितने पार्थ्यक्रम सूची बद किये जा सकते हैं, पार्थ्यक्रम असीमित के रूप में सूची बद किया जा सकता है इस पोर्टल में कितने चात्रों को जोड़ा जा सकता है आप असीमित चात्रों को जोड़ सकते हैं क्या इस पोर्टल में लाइव क्लास लेने की कोई सुविधा है आप यूट्यूब लाइव विडियो लिंक को सूची बद करके लाइव क्लास ले सकते हैं अभी रजिस्ट करें और अधेग जानकारी के लिए देमों आजमाएं। पार्थ्यक्रमों को सूची बद करने में मेरी सहायता कौन कर सकता है। एक बार शिक्षक मंजीकृत हो जाने के बाद पार्थ्यक्रम की सूची कैसे बनाएं। पीडिएफ कैसे सूची बद करें और लाइव क्लास कैसे लें। इस पर हर जगह वीडियो होंगे। आए इन वीडियो को देखें और पार्थ्यक्रम की सूची बनाएं। मैं एक छात्र हूं। क्या मुझे माया पोर्टल पर शुल्क देना होगा। नहीं। यह छात्रों के लिए सौ प्रतिशत मुफ्त है। छात्र शिक्षक और पार्थ्यक्रम पा सकते हैं। लेकिन ट्यूशन फीज सीधे शिक्षकों को देनी होगी। मैं एक शिक्षक और एक छात्र के रूप में पार्थ्यक्रम कैसे ढूंड सकता हूं। पार्थ्यक्रम का नाम शिक्षन विशय। संस्थान का नाम और स्थान के लिए यहां खोजें। यहां अपना मोबाइल नंबर या मेल आईडी दर्ज करें। स्थान दर्ज करें और खोजें। अब आप चयनित क्षेत्र में शिक्षक पा सकते हैं। यदि आपको इस क्षेत्र में शिक्षक नहीं मिलते, तो अन्यस्थानों के नामों से खोजें। वर्तमान शिक्षकों का वैब पोर्टल खोलें। अब आप इस शिक्षक का संपर्ख पता। WhatsApp नंबर और पाठ्यक्रम की जानकारी देख सकते हैं। यहाँ आप सीधे शिक्षकों के WhatsApp पर चैट कर सकते हैं। या शिक्षक यहाँ मेल द्वारा ट्यूशन की जानकारी मांग सकते हैं। लेकिन अगर आप शिक्षक की जानकारी नहीं देख पा रहे हैं, तो आपको पंजी करन या लॉग इन करने की आवश्चकता है, एक रजिस्टर क्या है, लॉग इन क्या है, यदि आप इस वेब पोर्टल पर पहली बार जा रहे हैं, तो आपको पंजी करन करना होगा, यदि आप एक छात्र हैं, तो आपको यहाँ एक छात्र के रूप में पंजी करन करना होगा, मत भूलो, यदि आप एक छात्र हैं, तो केवल पहली बार एक छात्र के रूप में पंजी करन करें, यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं, तो आप इस पोर्ट के बाद माया ट्यूटर एक्टिवेशन मेल खोले एक्टिवेट लिंक पर ख्लिक करें रजिस्टर अब पूरा हो गया है अब आप अपनी मेल आईडी और पास्वर्ट डाल कर लॉग इन कर सकते हैं चयन करें मेंबर पहुँज अपनी मेल आईडी और पास्वर्ट से लॉग करें यह गूगल के साथ लॉग इन का चयन करें उन विशयों और शिक्षकों को खोजें जिनकी आपको आवश्यक्ता है इसके लिए यहां खोजें कर दोंकर कर दो झाल । बढ़ी है आवश्या क्लफ writes ऴाड़ है । आपने आपल। झाल झाल, झाल, झाल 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 झाल